हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेर करूंगी राजमा की रेसिपी और ये राजमा रेस्ट्रेंट धाबा और होटल से भी कई युना बहतर बने हैं और बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसमें बताया है तो आप पहली बार बना रहे हैं तो आप भी एकदम परफेक्ट राजमा बना लेंगे और आप इस रेसिपी को लास्ट तक देखेगा और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो में चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करेगा तो इसके लिए मैंने आधा कब राजमा भीगो दिया था करीब आट दस गंटे के लिए आप राजमा को भी इलाजी ले लेंगे एक हम डाल चीनी डाल देंगे इसमें सिनेमन स्टिक राजमा से उपर तक हम इसमें पानी डालेंगे तो एक इंच उपर तक थोड़ा पानी रखना है इसे पकने में थोड़ा जाधा टाइम लगता है और इसमें मैंने आधा चमज मैंने हल्दी डाल दी अगर आपके याँ जल्दी गल जाते हैं तो आप कम सीटी लगाएं तो आप एक बार देख लें अगर टाइट हो तो आप दुबारा से इसमें सीटी लगा दे तो करीब 8 सीटी लगाई थी मैंने इसको फिर खोला तो यह काफी सॉफ्ट हो गए थे मैश करने पर अराम से तू जाल दिया है ंzessß मैंने 3 ड़ा दो। शूटकी मैंने हींग llegar दी है एक तेज पात-पत्तर डाल देंगे और प्यक टावा कौट यह सब मैंने ने काटके रखा riches माहने व्होड़ा करते वग दाल धिया था था हुटा प्यास टूमेटि और हम ने काट यह तो एक हरिमिर्श डाल देंगे जब तेल में पाद पत्ता और जेरा थोड़ा चल जाय chocolate थे हम एक छोटा प्यास काट कर भाहरी करेंगे तो प्यास को soft होने तक हम थोड़ा करेंगे प्यास जब थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तो इसमें एक टी स्पून हम अध्रक लैसुन का पेस्ट कर देंगे और इसको हम भून लेंगे थोड़ा तो मैंने कोई भी मसाला नहीं पीसा है हमने काट कर यूज में लिया है तो बहुत ही जट पड बन जाएंगी तो अ माधा टी स्पून मैंने रैड चिली पॉडर राइट कर दिया है हल्दी हम नहीं डालेंगे हल्दी मैंने बॉइल कर दाली थी अब इस मसाले को थोड़ा भून लेंगे और जब यह थोड़ा भून जाएगा अच्छे से मिर्ची भी कच्छी ना रहे तो 2-3 मिनिट भूनने मैंने राजमा एट कर दिया है राजमा में अल्रडी पानी है अब भूइल करते वक जादा पानी डाला था हमने तो अब इसे हम थोड़ी तेर पकने देंगे और अगर जादा गाड़ा हो तो आप थोड़ा पानी डाल दें क्योंकि रखने के बाद में यह और भी ठीक हो जा दाल दें तर इसको करीब 4-5 मिनिट तक हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर और यह यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी सबजी है अगर आप लंच में भी बनाना चाहरे हैं लंच बॉक्स के लिए भी बनाना चाहरे हैं तो आप रात में छोले भीको कर रख दें और सुपह मे अधा चमच में भुना वजीरा डाल दिया है और मैंने इसमें एक चमच अमचूर पॉडर भी डाला था तो आप देख लिए अगर आपको थोड़ा खटा टेस्ट पसंद है तो आप अमचूर पॉडर डाले वरना हमने टॉमेटो डाला है तो आप अमचूर पॉडर को राजमा को सर्फ कर लिया है तो है ना कितने कम मसाले में एकदम मसालेदार राजमा बनकर तयार है और बहुत ही कम तेल हमने यूज मिलिया है तो बहुत ही हल्दी रेसिपी है होटल और रेस्टरेंट से भी अच्छा आप घर में राजमा बना लेंगे तो आप एक बर इस र लेकिन आप एक बार इसे ट्राइ करेंगे तो आप नेक्स टाइम जरूर बनाना पसंद करेंगे इसी तरीके से क्योंकि ये इतना आसान तरीका है बनाने गया तो मैंने इसके साथ चावल बनाए थे और चावल के साथ मैंने इससे सर्प किया है कलर भी इतना बढ़ी आया है राजमा का राजमा बहुत अच्छे से कुक भी हो गया है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है बच्चे बड़े सभी शौक से खाएंगे जब आप इस तरह से राजमा बनाएंगे तो आप ट्राइज जरूर करीगा मेरी इस रेसिपी को और कॉमेंट्स में बताईएगा जरूर कैसे लगी है जादा से जादा मेरे वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें चैनल को लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें